क्या दोस्तों, जो दसवीं क्लास का और बारहवीं क्लास का रिजल्ट आया है एमपी बोर्ड का 29 अप्रैल को दोपहर के एक बजे, अगर आप उस रिजल्ट में फेल हो गए हैं, चाहे आप दसवीं क्लास के स्टूडेंट हो चाहे बारहवीं क्लास के स्टूडेंट हो, ठीक है, जो दसवीं क्लास के हों चाहे बारहवीं क्लास के स्टूडेंट हो, आप उस रिजल्ट में अगर फेल हो गए हैं तो आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए, आप सभी छात्र हो जाएंगे पास। अब बोलोगे मैं आपको ये क्या कह रहा हूँ कि हम तो फेल हो गए हैं, पास कैसे हो जाएंगे? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपने सही सुना है। अगर आप दसवीं क्लास में फेल हो गए हैं, चाहे बारहवीं में, चाहे आप एक सब्जेक्ट में फेल हुए हैं, चाहे दो में, चाहे तीन में, चाहे चार में, चाहे पाँच में, किसी भी सब्जेक्ट में आप फेल हुए हैं तो चिंता बिल्कुल भी मत करिए। मैं यहाँ पर आपको एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ। अब दोस्तों क्या गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा एक योजना लागू की गई है, रुक जाना नहीं योजना, आर जे एन वाई जिसे हम कहते हैं, रुक जाना नहीं योजना। इस योजना में क्या होता है कि जो दसवीं क्लास के स्टूडेंट होते हैं, जो बारहवीं क्लास के जो छात्र होते हैं और वो छात्र फेल हो जाते हैं, तो आप किसी भी सब्जेक्ट में फेल हुए हैं, चाहे आप एक सब्जेक्ट में फेल हुए हों, चाहे दो सब्जेक्ट में या तीन सब्जेक्ट में, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बस रुक जाना नहीं योजना में क्या करना होता है, आपको आवेदन करना है, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। रुक जाना नहीं योजना में फॉर्म भर देना है। सब्जेक्ट के हिसाब से फीस रहती है और इस जब मैं जब आप फॉर्म अप्लाई कर दोगे तो इसके बाद में जिन सब्जेक्ट का आपने अप्लाई किया है उन सब्जेक्ट के आपके एग्जाम्स होंगे और आप उन एग्जाम्स को क्लियर कर लेते हैं तो फिर क्या होता है, आप उसी सेशन में पास हो जाओगे और आपकी जो साल है वो ख़राब नहीं होगी। यानी कि क्या होगा, फिर आप सभी छात्र हैं जो कि पास हो जाएंगे। तो दसवीं क्लास में अगर बारहवीं क्लास में अगर आप फेल हो गए हैं तो आप मुझे कमेंट करें, ठीक है, और किन किन सब्जेक्ट में फेल हुए हैं तो भी कमेंट करें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको पूरी प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है वो बताऊंगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जो भी आपके डाउट है मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पर मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। आपको किस तरह से फॉर्म अप्लाई करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको क्या करना है, M P S O S website पर जाना है और उस वेबसाइट पर जाकर के रुक जाना नहीं योजना को सिलेक्ट करना है। M P S O S M P online डालना है, यानी कि जो open M P S O S M P online link open होगी और वहाँ पर क्लिक करना तो रुक जाना नहीं योजना का सेशन मिल जाएगा और वहाँ पर आपको फॉर्म अप्लाई करना है। फॉर्म अप्लाई करने का क्या प्रोसेस है, जल्दी वीडियो अपलोड कर दूंगा, उसमें मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बता दूंगा कैसे फॉर्म हमें अप्लाई करना है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ पूरी जानकारी समझ में आ गई। अगर आप फॉलो गए जल्दी से इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, मैं आपको पूरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वहाँ पर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।